जब डाटा एनालिसिस कर रहे होते तो शायद कट ऑफ सही जा सकती है। अगर सही डाटा एनालिसिस नहीं होगा तो कट ऑफ आगे पीछे होगी ही होगी। अब हमने क्या देखा कि हमने नॉर्मलाइजेशन को लेकर अच्छा तरीके से आपको समझाने की कोशिश करी है, क्योंकि कुल मिला के तिरपन शिफ्ट है, यानी तिरपन शिफ्टों में परीक्षाएं हुई हैं। और मैं आपको अगर आपको एक एक का बताते चला जाऊंगा तो आप इस बात को समझ पाएंगे कि शायद नॉर्मलाइजेशन 10 से 15 नंबर का एवरेज है जो कि बाकी सभी में होगा। लेकिन हम पांच ऐसी शिफ्ट के बारे में बात करेंगे कि जहां पर सबसे ज्यादा नॉर्मलाइजेशन होगा, यानी वो शिफ्ट हार्ड आई थी, और पांच ऐसी शिफ्ट के बारे में बात करेंगे जहां पर सबसे कम नॉर्मलाइजेशन होगा, वो शिफ्ट इजी आई होगी। अब आते हैं टॉप फाइव इजी शिफ्ट पे, यानी जो शिफ्ट आसान थी इसका मतलब नॉर्मलाइजेशन में नंबर नहीं बढ़ेगा। सबसे आसान थी 30 मार्च की, जहां पर लगभग 16,000 के आसपास बच्चों ने फॉर्म भरे, मतलब बच्चे पर गए थे री एग्जाम के लिए, और 115 नंबर बच्चों के एवरेज आ रहे हैं वहां पर। सोचिए एवरेज की संख्या कितनी ज्यादा है, और अगर 115 नंबर एवरेज आ रहे हैं तो नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ेंगे बहुत कम, लेकिन जीरो से दो नंबर के आसपास, या मान सकते हैं हो सकता किसी के ना भी बढ़े, लेकिन फिर भी जीरो से दो नंबर के आसपास हम मान सकते हैं कि उनके नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ेंगे। क्या आप में से किसी का इसका इजी इजी शिफ्ट में था? तो कभी-कभी होता क्या है कि हम परीक्षाएं देकर चले आते हैं और बाद में पता चलता है यार ये तो इजी था, मेरे और नंबर कम आ गए, अब मैं क्या बताऊं। काश की हार्ड वाले में पड़ा होता तो मेरे भाई हार्ड में पड़ा होता तो और कम तो आते, अगर इजी में कम आ रहे इसका मतलब हार्ड में तो और ही कम फिर आ जाते। दूसरा सबसे इजी था 22 फरवरी का फर्स्ट, जिसमें 112 नंबर के आसपास एवरेज, तो 4 से 9 नंबर बढ़ा सकते हैं। मैं थोड़ा साइड हूं तो आप इसका फोटो खींच लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसी के हिसाब से आप चाहिएगा तो दूसरी किसी वीडियो से भी मिला लीजिएगा, तो आपको लगभग आसपास ही डाटा देखने को मिलेगा, क्योंकि ये सब कुछ एनालिसिस करने के बाद बनाया गया है और रियल डाटा पे बनाया गया है, तो शायद सही देखने को मिलेगा। 28 फरवरी का फर्स्ट तीसरे पे है, 23 फरवरी का थर्ड चौथे पे है और 7 मार्च का फर्स्ट शिफ्ट ये पांचवें पर है। ये टॉप फाइव इजी शिफ्ट थे। अब जिनका इन दोनों के बीच में आ रहा होगा, ये मान के चलिएगा 10 से 15 नंबर आपके बढ़ेंगे, जिनका इन दोनों के बीच में आ रहा होगा। इस बार नॉर्मलाइजेशन में ठीक ठाक नंबर सबके बढ़ने को देखने को मिलेंगे। इससे ये इजी हो गए और वो हार्ड हो गए, यानी बाकी सभी इसके बीच में हो रहे होंगे, तो अपने हिसाब से समझ लीजिएगा कि आपके कितने नंबर बढ़ सकते हैं।